Hello students, welcome to AffairsCloud, Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है, why we think कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम current affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 current affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी जो उस पूरे महीने का current affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको Hindi में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। नॉट जस्ट दिस, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी current affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 टॉपिक वाइज current affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास 10 कोड को अगर आप यूज करेंगे। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 24 अगस्त के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे। ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन, किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी ग्रांट किया status of independent and international legal entity after headquarter HQ agreement? Headquarter agreement के बाद उस किस ऑर्गेनाइजेशन को independent and international legal entity का स्टेटस मिल गया? तो क्या आंसर रहेगा यहाँ पे? CDRI, coalition for disaster resilient infrastructure. इन्होंने अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ मिलके एक H Q A agreement sign किया, हेडक्वार्टर एग्रीमेंट, जो कि कहां पे साइन किया गया था? न्यू दिल्ली में साइन किया गया था। इससे सीडीआरआई को independent and international legal entity का स्टेटस मिल गया है। ये किस लिए किया गया आपका? बेसिकली अगर मैं सीडीआरआई की बात करूं, इससे क्या होगा, क्यों किया गया, सीडीआरआई के लॉन्च कब की गई थी, ये सारे क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाते हैं। ठीक है, पहले तो सीडीआरआई के बारे में देख लेते हैं। इसको लॉन्च कब किया गया था और किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 23 सितंबर 2019 को इसको लॉन्च किया गया था during a United Nation climate action summit, जो कि न्यूयॉर्क यूएसए में हो रही थी, उसके दौरान सीडीआरआई को लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसी के साथ साथ याद रखना है यहाँ पे जो गोल है वो क्या है? To encourage infrastructure system resilience to hazards from the climate and natural disasters, ensuring sustainable development. मतलब जो आपके क्लाइमेट से जो नेचुरल डिजास्टर होता है उसको, उसके खिलाफ हम क्या पहले से एक्शन रख सकते हैं, क्या हम इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ आपको याद रखना है सीडीआरआई का जो ऑर्गेनाइजेशन अभी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टेटस मिल गया इसको, इससे बेनिफिट क्या होगा, क्यों दिया गया है? तो अभी आप देखेंगे कि सीडीआरआई इंडिया में है सिर्फ, तो इससे क्या होगा, इसको इंटरनेशनल स्टेटस मिलने से क्या होगा कि जो बाकी और कंट्रीज हैं वहां पर भी सीडीआरआई वर्क कर पाएगा। ठीक है, उन कंट्रीज में भी ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आपके नेचुरल डिजास्टर्स के खिलाफ वर्क कर पाएगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पे वर्क कर पाएगा। इवन इंडिया में इसके बदौलत अब जो बाकी ऑर्गेनाइजेशन है वो इसमें इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, as an international organisation CDRI promote कर पाएगी डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर को इंडिया में as well as world wide. इसीलिए अभी सीडीआरआई को इंटरनेशनल लीगल एंटिटी का स्टेटस मिला आफ्टर हेडक्वार्टर एग्रीमेंट, जो कि एचक्यूए है, किसके साथ हुआ? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। कहां पर? न्यू दिल्ली में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। पहली इंडिया की पहली observatory to monitor space activity कहां पर लोकेटेड है? सबसे पहले दो तीन चीज देखते हैं। ये आपकी दिगांतरा, एक स्टार्टअप का नाम याद रखना, दिगांतरा, ये Bengaluru based space tech startup है। ठीक है, इनके द्वारा एक पहली private space situational awareness observatory setup की जाएगी। कहां पर? यही क्वेश्चन पूछा गया आपसे। तो या तो ये पूछ लेंगे कि दिग-, दिगांतरा के द्वारा एक स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस ऑब्जर्वेटरी कहां सेटअप की जाएगी, किस स्टेट में, या फिर इंडिया की पहली observatory to monitor space activity कहां पे लोकेटेड है। तो आंसर क्या होगा? उत्तराखंड में लोकेटेड है। ठीक है, कहां पर लोकेटेड है? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में भी कहां पर? गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में।
ठीक है, काम क्या होगा इस ऑब्जर्वेटरी का? 10 सेंटीमीटर से भी छोटे ऑब्जेक्ट या फिर अराउंड 10 सेंटीमीटर के ऑब्जेक्ट्स जो कि ऑर्बिट कर रहे हैं अर्थ को, उनको ट्रैक करने का ये काम करेगी। क्या? दिगांतरा के द्वारा जो space situational awareness observatory setup की गई है गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में उत्तराखंड में, ये 10 सेंटीमीटर तक के स्मॉल ऑब्जेक्ट्स जो कि ऑर्बिट कर रहे हैं अर्थ को, उनको ट्रैक करने का काम करेगी। ठीक है, याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंडिया की पहली observatory to monitor space activity कहाँ सेटअप की गई? उत्तराखंड। और उत्तराखंड में भी कहाँ पे? गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, Digantara will be able to support its space based sensors in their missions to monitor satellites and debris in orbit spanning from LEO to geosynchronous orbit with the establishment of the observatory. Since there are no similar facilities between Australia, South Africa, the observatory will bridge a disparity in SSA observation in the region. चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है अभी कपिल मोरेश्वर पाटिल। कपिल मोरेश्वर पाटिल जो कि हमारे union minister of state for Panchayati Raj हैं, इनके द्वारा दो तीन चार चीज याद की गई हैं, रिलीज की गई हैं, वो याद रखेंगे। सबसे पहले इनके द्वारा एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की एंथम रिलीज किया गया। दूसरा, इन्हीं के द्वारा एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का एंथम रिलीज हो गया। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है इन्होंने एक बुकलेट भी रिलीज की है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पे। तीसरी चीज, they launched a prime app. ठीक है, चौथी चीज क्या याद रखेंगे, Punjab state rural livelihood mission की वेबसाइट भी इनके द्वारा अभी लॉन्च की गई। तो ये सारी चीजें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का एंथम, उसकी बुकलेट, एक प्राइम एप्लीकेशन, ठीक है, और Punjab state rural livelihood mission की वेबसाइट, ये सारी चीज किनके द्वारा? कपिल मोरेश्वर पाटिल के द्वारा लॉन्च की गई। याद रखना कहां पे लॉन्च की गई थी, एक दो दिन लंबी वर्कशॉप थी जो कि around thirteen hundred, around thirteen hundred elected representatives of Panchayati Raj institution across India, उनके आगे इसको लॉन्च करा गया था। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में ये हैं कपिल मोरेश्वर पाटिल, जिनके द्वारा ये चार चीजें लॉन्च करी गई। आप सभी के लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज फ्रेंड्स, जैसे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं वेरियस टॉपिक की, जैसे पॉकेट पीडीएफ, जो आपकी पॉकेट पीडीएफ है ये आप याद रखिए, और जो टॉपिक वाइज पीडीएफ है ये आपकी before seventh of every month आप तक पहुंच जाएगी, एप्लीकेशन में अपलोड कर दी जाएगी, आप वहां से ले सकते हैं। जैसे वीकली पीडीएफ है, अब वीकली पीडीएफ आपको हर सात दिन में इजीली मिलती रहेगी, क्योंकि वीकली तो हर हफ्ते आ जाता है, तो हर हफ्ते हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। स्टैटिक क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको दस तक मिल जाएगी, दस तारीख तक। स्टेट वाइज की बात करें तो ये आपको बीस तक मिल जाएगी। अगर हम वीकली की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया, ये तो हो गई पीडीएफ, लेकिन अगर मैं क्विज की बात कर रहा हूँ, वीकली क्विज की, तो seven days after every seven days आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। टॉप हंड्रेड टॉप हंड्रेड जो क्वेश्चंस के एक पीडीएफ होती है वो आपको टेन तक प्रोवाइड कर जाएगी ऑफ एवरी मंथ। मंथली भी ऐसी जो मंथली current affairs की पीडीएफ एक कंपाइल्ड पीडीएफ होती है वो भी आपको टेन तक प्रोवाइड कर दी जाएगी, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसके अलावा हम आपको जो कंटेंट प्रोवाइड करते हैं ना वो इंग्लिश इंग्लिश में नहीं, इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रखने की है, हम आपको Hindi में भी कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, जो रिटर्न मटेरियल होगा आपका Hindi लैंग्वेज में भी प्रोवाइड किया जाएगा, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, बैंकिंग अवेयरनेस के क्वेश्चंस की पीडीएफ भी हम आपको before tenth of every month provide कर देंगे। डेली की हम आपको डेली लाइव जो होते हैं डेली सेशंस आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, और जो हमारे पेड यूजर्स हैं वो कैरियर्स क्लाउड एप्लीकेशन पे जाके पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं एंड रेफरेंस के लिए साथ-साथ पढ़ भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। इंपॉर्टेंट चीज़ बताने का मेरा मेन एम यहाँ पर ये है कि जो कंटेंट है ना हम Hindi में भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे अभी भी पूछते रहते हैं सर कंटेंट हमें कहाँ मिलेगा, Hindi की पीडीएफ्स कहाँ मिलेंगी, आप जो पीडीएफ पढ़ा रहे हैं, जो क्वेश्चंस पढ़ा रहे हैं वो Hindi में कहाँ मिलेगा। तो बेटा जो हमारी वेबसाइट है, ठीक है, हमारी जो एप्लीकेशन है, नॉट वेबसाइट, हमारी एप्लीकेशन पे आप जाइए, एप्लीकेशन पे आप हमारे कोर्स चेकआउट करेंगे, वहां पर हम आपको Hindi में भी कंटेंट पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे गोदरेज, कंपनी का नाम है एग्रोवेट, आई रिपीट एग्रोवेट। ठीक है, गोदरेज एग्रोवेट, इन्होंने अभी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया किन स्टेट्स के साथ, ताकि वहां पे ऑयल पाम कल्टीवेशन को बढ़ाया जा सके। तो तीन स्टेट यहाँ पे फ्रेंड्स याद रखेंगे, पहली है असम, दूसरी है मणिपुर एंड तीसरी है आपकी त्रिपुरा। इन तीन स्टेट्स के साथ गोदरेज एग्रोवेट ने एक एमओयू साइन किया है ताकि यहाँ पे ऑयल पाम कल्टीवेशन को डेवलप किया जा सके। ठीक है, यहाँ पे इनके लिए ये आपको याद रखना है कि जो लैंड कल्टीवेशन की बात है ना, आप जैसे ऑयल कल्टीवेट पाम चाहिए तो पाम ऑयल आपके पाम ट्रीज से आएगा, तो पाम ट्रीज का क्या है कि अब हमें और मिल्स लगानी पड़ेंगी, पाम को ग्रो करना पड़ेगा, उसके लिए हमें और ज़्यादा लैंड चाहिए। तो हाँ, यहाँ पे और लैंड कल्टीवेट करेंगे, यहाँ पे ये और लैंड खरीदेंगे ताकि फ्यूचर में कल्टीवेशन को और बढ़ाया जा सके। ठीक है, इसी के साथ साथ आपको याद रखना है ये जो प्रोडक्ट प्रोजेक्ट है ना ऑयल पाम कल्टीवेशन का, गोदरेज एग्रोवेट ने जो एमओयू साइन किया असम, मणिपुर एंड त्रिपुरा के साथ, ये बेसिकली आपको याद रखना है national mission on edible oils on palm के अंडर आता है। ठीक है, ये मिशन August 2021 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया था, 11,040 करोड़ की लागत से लॉन्च किया गया था। और इस मिशन के अंडर गवर्नमेंट का जो प्लान था ना वो क्या था कि हम ऑयल पाम कल्टीवेशन को बढ़ाएंगे 10 लाख हेक्टेयर की लैंड पे बाय 2025-26 और उसको 10 लाख से बढ़ा के सोलह लाख सोलह पॉइंट सात लाख कर देंगे बाय तीस। और स्पेशल फोकस कहाँ रहेगा? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में एंड अंडमान एंड निकोबार में। अगर आपको याद हो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को ही एग्रीकल्चर हब बनाने की बात की गई थी। रीजन बीइंग कि यहाँ से जो आपका एक्सपोर्ट है वो बहुत ईजी हो जाएगा टू बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, क्योंकि ये उनके पास होता है। अगर हम कहीं केरला से बांग्लादेश या केरला से भूटान हम या फिर केरला से नेपाल कुछ प्रोजेक्ट सेंड करें या फिर कोई प्रोड्यूस को सेंड करें और वहीं के वहीं हम सिक्किम से या फिर आपका अरुणाचल प्रदेश से वहाँ पर भेजें तो लॉजिस्टिक कॉस्ट बहुत ज़्यादा बचेगी। ठीक है, तो ये आपको तीन स्टेट्स के नाम याद रखने हैं, असम, मणिपुर एंड त्रिपुरा। इनके द्वारा एक एमओयू साइन किया गया गोदरेज एग्रोवेट के साथ ऑयल पाम कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए। ठीक है, चलिए इसी के साथ साथ याद रखेंगे जो गोदरेज एग्रोवेट है ना, ये लार्जेस्ट ऑयल पाम प्रोसेसर है इंडिया में और ये डायरेक्ट फार्मर्स के साथ वर्क करता है ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके एंड साथ साथ कंपनी का भी बेनिफिट होता रहे। इसी के साथ साथ याद रखेंगे इंडोनेशिया ये वर्ल्ड का बिगेस्ट प्रोड्यूसर है, एक्सपोर्टर है पाम ऑयल का। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट पे आ जाते हैं। हाँ, एक चीज़ और, जो हम कंपनी की बात कर रहे थे गोदरेज एग्रोवेट, इनके चेयरमैन कौन रहेंगे? नादिर गोदरेज। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई, महाराष्ट्र में। 1991 में इसको इस्टेब्लिश करा गया था। मूविंग ऑन, किन दो ऑर्गेनाइजेशन ने एक एमओयू साइन किया अंडर पीएम पोषण स्कीम? अच्छा, पीएम पोषण स्कीम के फुल फॉर्म बता दो और पीएम पोषण स्कीम का पुराना नाम बता दो। पीएम पोषण होता है प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण पोर्टल। ठीक है, ये हो गया आपका पीएम पोषण। इसको पहले क्या कहते थे? Mid day meal scheme. Mid day meal scheme क्या थी? स्कूल में बच्चों को खाना प्रोवाइड करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई थी। इसी के साथ साथ याद रखेंगे वो पहली स्टेट कौन सी बनी जो कि ब्रेकफास्ट भी प्रोवाइड करने लग गई बच्चों को, ब्रेकफास्ट स्कीम भी ले आई थी, वो थी तमिलनाडु। जो प्री प्राइमरी स्टूडेंट्स हैं गवर्नमेंट स्कूल्स के, उनको ब्रेकफास्ट भी प्रोवाइड करने की बात की गई तमिलनाडु के द्वारा, और ये स्कीम तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन के द्वारा लॉन्च की गई थी। तो अभी वापस आते हैं, दो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी हैं? पहली तो है न्यूट्री हब और दूसरी है आपकी अक्षय पात्र फाउंडेशन। ठीक है, अक्षय पात्र फाउंडेशन आपको याद रखना है, ये एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर बैंगलोर कर्नाटका में है। ठीक है, इस फाउंडेशन का जो एम है ना, it is to implement mid day meal scheme to promote healthy and balanced diet among children. So coming back, Nutri Hub और अक्षय पात्र फाउंडेशन ने ये मिलकर एक एमओयू साइन किया पोषण स्कीम के अंडर, ताकि स्कूल में बच्चों को millets as well as better grains provide किए जा सकें, ताकि उनकी जो न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशन की मात्रा होती है पूरे दिन की, उसको बढ़ाया जा सके। क्योंकि अगर न्यूट्रिशन प्रोवाइड किएंगे उनको बेटर हेल्थ प्रोवाइड होगी, उनको अच्छी हेल्थ मिलेगी, उनकी हेल्थ होगा तो उनका जो कॉग्निशन और जो ह्यूमन डेवलपमेंट होता है वो ज़्यादा बेटर होगा। ठीक है, इसी के साथ साथ जैसे मैंने अभी बताया बच्चों को मिलेट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर आपको याद हो 2023 साल को international year of the millets भी घोषित किया गया है। और मिलेट्स एक ऐसी क्रॉप होती है जिसको ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत नहीं होती ग्रो करने की, आप इसको बंजर जगह पे भी ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, आप इसको कहीं पे भी, आपकी छोटी सी लैंड आप उसको वहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। बहुत ईजी टू ग्रो क्रॉप होती है और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल एंड फाइब्रस क्रॉप होती है आपकी मिलेट्स। तो दो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी हो गई आपकी, न्यूट्री हब एंड अक्षय पात्र फाउंडेशन ने मिलकर एक एमओयू साइन किया अंडर पोषण स्कीम, ताकि बच्चों को बेटर खाना प्रोवाइड किया जा सके, उनको बेटर एक न्यूट्रिशन वैल्यू प्रोवाइड की जा सके और उनको न्यूट्रिएंट्स, उनको millets as well as other grains provide करने की यहाँ पे बात की गई। चलिए आप यहाँ देख सकते हैं न्यूट्री हब एंड अक्षय पात्र फाउंडेशन ने एक एमओयू साइन किया पीएम पोषण स्कीम के अंडर। नेक्स्ट IREDA, इन्होंने एक एमओयू साइन किया महाप्राइड के साथ to provide loans for green energy project. बहुत सिंपल और डायरेक्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। IREDA क्या होता है? Indian renewable energy development agency. ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। ठीक है, इन्होंने किसके साथ एमओयू किया? Mahatma Phule renewable energy and infrastructure technology limited के साथ, जो कि महाराष्ट्र में है। और ये क्या करेंगे, जो ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स होंगे, जैसे आपके सोलर पैनल्स के लिए, सो आपकी विंड एनर्जी के लिए या जियोथर्मल एनर्जी के लिए, बायोगैस के लिए, तो ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए आपको लोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे, सस्ते लोन्स, ठीक है, कम इंटरेस्ट पे लोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे। नेक्स्ट, अगर मैं बात करूं IREDA के, इनके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर कौन रहेंगे? वो हैं आपके प्रदीप कुमार दास। कब एस्टेब्लिश किया गया? 1987 में। हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which state in India built their first education township? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कौन सा स्टेट है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने बिल्ट किया देयर फर्स्ट एजुकेशन टाउनशिप। ये एक थीम पे बेस्ड होगा या फिर एक आइडिया पे बेस्ड होगा, वो आइडिया भी याद रखिएगा, सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट। ये इस आइडिया पे बेस्ड होगा आपका एजुकेशन टाउनशिप। यहाँ पे आपको याद रखना है, इवन अगर आपको याद हो यूपी के द्वारा, उत्तर प्रदेश के द्वारा ही डिलॉइट कंपनी को सेटअप किया गया था, उनको अपॉइंट किया गया था ताकि वो यूपी को एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बना सके। ठीक है, उसी के अंडर ही आपकी एजुकेशन टाउनशिप आ जाती है कि बच्चों को जब एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी तभी तो वो स्किल्ड होंगे और तभी फिर वो अपने लिए जॉब ढूंढ पाएंगे। इसी के साथ साथ याद रखेंगे आपको जो ये एजुकेशन टाउनशिप बनाई जाएगी नहीं, यहाँ पे अटल रेजिडेंशियल स्कूल सेटअप किए जाएंगे और जो आपके teachers as well as students के लिए जो अकोमोडेशन होगी एजुकेशन टाउनशिप में वो भी प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर आपको बच्चों को जो अपकमिंग टेक्नोलॉजी है, मैनेजमेंट है, लॉ, मेडिसिन, उसके बारे में आगाह कराया जाएगा। बच्चों को यहाँ पे Under graduate as well as post graduation education भी, मतलब आपकी graduation as well as post graduation जो आपकी मास्टर्स होती है वो भी यहाँ पे बच्चों को कराई जाएगी। ठीक है, तो ये इंडिया की पहली एजुकेशन टाउनशिप कौन सेटअप कर रहा है? Uttar Pradesh government. Next question, which dance has been inducted into the UNESCO's intangible cultural heritage list? और इंटेंजिबल क्या होता है? जिसको आप टच नहीं कर सकते। अगर आपको याद हो पहले एक फेस्टिवल को भी ऐड किया गया था, वो था दुर्गा पूजा। वो कहाँ का है? वेस्ट बंगाल का। इनको intangible cultural heritage list of UNESCO में ऐड किया गया था। तो अभी जो करेक्ट ऑप्शन बनता है वो क्या है? गरबा डांस। गरबा डांस, ठीक है, ये आपका गुजरात का डांस है, गुजरात का फोक डांस है, जिसको अभी यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में ऐड किया गया इंडिया के द्वारा। इसी के साथ साथ आप याद रखेंगे जो इंडिया है ना, ये इंडिया पैनल में है आपके, मतलब India is a member of the panel of UNESCO's intangible cultural heritage list को जो रिलीज करते हैं। इंडिया का टाइम पीरियड कब से कब तक है? 2022 से लेके 2026 तक इंडिया मेंबर रहेगा इस पर्टिकुलर पैनल का। ठीक है, और अभी गरबा को आपका इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट जो कि गुजरात का फोक डांस है उसको ऐड करा गया। ये गरबा आपका नवरात्रि के टाइम जो 9 दिन लंबा, 9 रातों लंबा आपका फेस्टिवल होता है गरबा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, अभी हम देख चुके हैं गरबा को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में लिस्ट में ऐड किया गया। नेक्स्ट आ जाते हैं यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह से जो बायो इकोनॉमी है हमारी, वो बायो इकोनॉमी कह लीजिए या बायोटेक्नोलॉजी कह लीजिए, जो हमारी बायोटेक्नोलॉजी की इकोनॉमी है वो 70 बिलियन डॉलर से बढ़ के 150 बिलियन डॉलर हो जाएगी बाय 2025। अभी हमने इसके बारे में पहले भी डिस्कस किया है, काफ़ी सारा, काफ़ी सारे इनिशिएटिव लॉन्च किए गए थे। ठीक, किसके द्वारा? बायरैक के द्वारा। बायरैक क्या है? Biotechnology industry research assistance council, और इनके द्वारा बोला गया कि 70 बिलियन से 150 बिलियन डॉलर हमारी इकोनॉमी हो जाएगी बाय 2025। और बायोटेक क्या होता है? Biology as well as technology. जैसे आपका फाइनेंस होता है, फिनटेक कहते हैं, तो फाइनेंस एंड टेक्नोलॉजी, ऐसे ही bio plus technology, biotechnology. Next, next भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो याद रखो डिजिटल लोक अदालत, आपकी ऑनलाइन ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जो भी आपका केस है आपको कोर्ट के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, आपको किसी लॉयर के पीछे नहीं भागना पड़ेगा। तो आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी, आपका जो भी केस है ऑनलाइन ही सेव सॉल्व किया जाएगा। इसीलिए यह डिजिटल लोक अदालत लॉन्च किया गया था। कहाँ पे? राजस्थान एंड महाराष्ट्र में ये स्टेट लीगल सर्विसेज के द्वारा लॉन्च किया गया था।
ठीक है, as a part of third national Lok Adalat of 2022। फिर ये आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड ब्लॉकचेन पे वर्क करता है। अभी जो न्यूज़ में आ रही है वो क्या है कि अराउंड 75 lakh cases across Rajasthan were cleared by digital Lok Adalat, क्योंकि आपको केस कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं काटने, ठीक है, आपको ऑनलाइन ही जैसे आप अपने जैसे व्हाट्सएप कर रहे हैं किसी फ्रेंड को, या फिर आप कोई गूगल फेसबुक पे सर्च कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल कर रहे हैं, रील्स देख रहे हैं, तो ऐसे ही आप प्रोसीजर आपका ऑनलाइन होगा, आपको कोई स्टेप्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आपको अपनी प्रॉब्लम डालनी है एंड आपको उसका फिर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया जाएगा वहाँ पर। नेक्स्ट आ जाते हैं पीयूष गोयल जी। पीयूष गोयल जी के बारे में देखें, ये वो पर्सन थे जिन्होंने इनॉग्रेट किया था मैंगो फेस्टिवल को, कहाँ पर? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। इन्होंने ही इंडियन डेलीगेशन को लीड किया गया था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में, जो कि डेवोस में हुई थी, ठीक है। और इन्हीं के द्वारा अभी अनवेल किया गया है gift catalogue of the one district one product scheme in digital version. I repeat, इन्हीं के द्वारा अभी अनवेल किया गया क्या? Gift catalogue of the one district one product version in the digital version on 5 अगस्त को इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है, याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट। क्या लॉन्च किया गया? अनवेल किया गया gift catalogue of the one district one product, और किन के द्वारा? पीयूष गोयल जी के द्वारा। Next, what is the rank of India at the International Astronomy and Astrophysics Olympiad? काफी इंपॉर्टेंट। इंडिया की रैंक रहेगी थर्ड, ठीक है, इंडिया की रैंक रहेगी थर्ड। और यहीं पे आपको याद रखना है जो इंडिया ने अपनी पोजीशन थर्ड पोजीशन शेयर की थी, टाई था विद सिंगापुर। इंडिया ने 3 गोल्ड मेडल जीते, 2 सिल्वर मेडल जीते, ठीक है, during this International Astronomy and Astrophysics Olympiad. कहाँ पे हुआ था ये, क्या आप मुझे बता सकते हैं? ओलंपियाड ये आपका जॉर्जिया में हुआ था। लोकेशन क्या रहेगी? जॉर्जिया, ठीक है, ये आपकी लोकेशन रहेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया की थर्ड रैंक रही International Astronomy and Astrophysics Olympiad में, 3 गोल्ड 2 सिल्वर के साथ। और यहाँ पे आप टोटल इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं किन किन लोगों ने कौन से मेडल जीते और कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं। अगर मैं फर्स्ट पोजीशन की बात करूं तो ईरान की जो मेन टीम है उन्होंने जीता, जो ऑफिशियल टीम थी, और सेकंड रैंक आई ईरान की ही, लेकिन ईरान की जो आपकी गेस्ट टीम थी उनकी, ठीक है, तो ईरान की ऑफिशियल टीम ने 5 गोल्ड जीते और ईरान की जो गेस्ट टीम थी उन्होंने 4 गोल्ड और 1 सिल्वर मेडल से सेकंड पोजीशन ली। और थर्ड पोजीशन हम जानते ही हैं इंडिया एंड सिंगापुर। नेक्स्ट, किस ऑर्गेनाइजेशन ने amended the new overseas investment rules to boost the ease of doing business? Ease of doing business को बढ़ाने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी न्यू ओवरसीज इन्वेस्टमेंट रूल्स को अमेंड कर दिया है? वो है आपका आरबीआई। आरबीआई के द्वारा ये अमेंडमेंट किया गया था, याद रखिए, ठीक है।
नेक्स्ट पे आते हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी 96.3 मिलियन डॉलर का लोन प्रोवाइड किया हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट को ताकि उनके वाटर सप्लाई, उनकी सैनिटेशन एंड लोगों को clean and drinking water provide किया जा सके? तो वो है आपका कौन सा ऑर्गेनाइजेशन? एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा ये एक 96.3 मिलियन डॉलर का लोन प्रोवाइड किया गया। और इसको रफली देखें तो ये कुछ आ जाता है 769 करोड़ रुपीस का लोन। ठीक है, किस लिए प्रोवाइड किया गया? To provide safe drinking water, आपका इंप्रूव वाटर सप्लाई को बेटर कर सके, सैनिटेशन को बेटर किया जा सके। इसी के अंडर आपको याद रखना है कुछ 48 ग्राउंड वेल्स को डग किया जाएगा, 109 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट सेटअप किए जाएंगे, 117 आपके पंपिंग स्टेशन सेटअप किए जाएंगे, 3000 किलोमीटर लंबी आपकी पाइप्स, डिस्ट्रीब्यूशन पाइप्स डाली जाएंगी यहाँ पर। ठीक है, और इससे अराउंड पिचहत्तर हज़ार आठ सौ हाउस होल्ड्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा। और इसके अराउंड देखें तो कुछ पौने चार लाख, मतलब तीन लाख सत्तर हज़ार, पिचहत्तर हज़ार रेजिडेंट्स को अक्रॉस 10 डिस्ट्रिक्ट बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है विद दिस पर्टिकुलर कॉन्ट्रीब्यूशन। ठीक है, अगर मैं एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करूं, प्रेसिडेंट रहेंगे मासासुगु आसाकावा। कब इस्टेब्लिश किया गया था? 1966 में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पर रहेगा? मनीला, फिलीपींस में रहेगा। और 68 मेंबर्स हैं आपके एशियन डेवलपमेंट बैंक में। लोन का अमाउंट भी फ्रेंड्स याद रखिएगा 96.3 मिलियन डॉलर रहेगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, किस बैंक ने ओपन किया their first all women branch in which state of India? दो क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पर। पहला, बैंक का नाम, एचडीएफसी बैंक ने अभी एक ऑल वीमेन ब्रांच ओपन की, मतलब उनकी ब्रांच में सारी महिला हैं। और दूसरा कहाँ पे लॉन्च किया गया? कोझिकोडे, केरला में इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, एम क्या है इनका बेसिकली कि जो जेंडर डाइवर्सिटी है ना बैंकिंग सेक्टर में, उसको खत्म किया जा सके। ठीक है, उनको मतलब पूरी जितने मैन हो उतने ही वीमेन होनी चाहिए। ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए। इसी के साथ साथ जो बैंक के टोटल 245 बैंकिंग ब्रांच हो गई हैं केरला में। ठीक है, ये टू फोर्टी फिफ्थ ब्रांच ही केरला की, ये भी आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन पूछेंगे कि पहला ऑल वीमेन ब्रांच किसके द्वारा खोला गया? एचडीएफसी बैंक के द्वारा। कहाँ पे खोला गया? कोझिकोडा, केरला में खोला गया था। अगर एचडीएफसी बैंक की मैं बात करूं, managing director and chief executive officer कौन है? शशिधर जगदीशन। ये इस्टेब्लिश कब किया गया था? 1994 में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा? मुंबई, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट पे आते हैं फ्रेंड्स, किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया milligram reward programme for customers? यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के साथ आपको हिंट देने के लिए मैं बता देता हूँ, ये एक इंश्योरेंस कंपनी है। ठीक है, या फिर आप इसे कह सकते हैं इंश्योरेंस भी नहीं, फाइनेंस कंपनी है। बताइए आप, तो क्या है आंसर?
ये है आपका मुथूट फाइनेंस लिमिटेड। इनके द्वारा एक मिलीग्राम रिवॉर्ड प्रोग्राम लॉन्च किया गया अपने कस्टमर्स के लिए। ये मिलीग्राम रिवॉर्ड प्रोग्राम का मतलब है 20 मिलीग्राम का आपको गोल्ड प्रोवाइड किया जाएगा for every, as a reward provide किया जाएगा for every transaction with the company. ठीक है, रिवॉर्ड पॉइंट्स के हिसाब से जो भी इनका प्रोसीजर होगा उसके हिसाब से ये 20 मिलीग्राम का गोल्ड प्रोवाइड करेंगी एवरी कस्टमर रेफरल ट्रांजैक्शन को। एंड इनके लिए इनका जो एक्सपेक्टेशन लगाया जा रहा है ये 100 केजी ऑफ गोल्ड को एक साल में देंगी, जिनका वर्थ होगा कुछ अराउंड 50 करोड़ रुपए। ठीक है, तो ये milligram reward programme for its customers किसके द्वारा लॉन्च किया गया? मुथूट फाइनेंस लिमिटेड के द्वारा ये लॉन्च करा गया है। अगर मैं एमडी की बात करूं मुथूट फाइनेंस लिमिटेड की, जॉर्ज अलेक्जेंडर मुथूट यहाँ के एमडी रहेंगे। 1939 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और कोची केरला में इसका हेडक्वार्टर रहेगा। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं Muthoot Finance became the first gold loan NBFC to launch such a new reward program, जिसके अंदर 20 मिलीग्राम का गोल्ड प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। एनएचपीसी लिमिटेड, इन्होंने एक एमओयू साइन किया भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ ताकि सोलर इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को सेटअप किया जा सके। डायरेक्ट और सिंपल क्वेश्चन कि सोलर इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को सेटअप करने के लिए एनएचपीसी ने किन के साथ एक एमओयू साइन किया? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ एक एमओयू साइन करा गया। डायरेक्ट और सिंपल क्वेश्चन। एनएचपीसी की बात करूं तो 1975 में एस्टेब्लिश किया गया था, फरीदाबाद हरियाणा में हेडक्वार्टर रहेगा और चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर रहेंगे अभय कुमार सिंह। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। इंपॉर्टेंट है ये लिबर्टी मेडल। लिबर्टी मेडल किसके द्वारा दिया गया, क्यों दिया गया, किस फील्ड में दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है, ये कुछ मेडल आ जाते हैं ना तो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं। तो सबसे पहले तो आंसर से स्टार्ट करते हैं। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो कि प्रेसिडेंट हैं यूक्रेन के, उनको सम्मानित किया गया लिबर्टी मेडल से। इसके अंडर उनको हंड्रेड थाउजेंड यूएस डॉलर के प्राइस से सम्मानित किया गया। ठीक है, इसीलिए क्यों सम्मानित किया गया? क्योंकि ये अपनी जो लीडरशिप का रोल बहुत अच्छे से निभा रहे हैं, करेजियस तरीके से निभा रहे हैं और पूरे डट कर ये सामना कर रहे हैं रशियन सोल्जर्स का, क्योंकि हम जानते हैं यूक्रेन में भी क्या वॉर चल रही है। ठीक है, इसीलिए इनको लिबर्टी मेडल से सम्मानित किया गया था। अगर आपको याद हो, इन्हीं को रोनाल्ड रेगन फ्रीडम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। इन्हीं को John F Kennedy profile in courage award से भी अभी सम्मानित किया जा चुका है यूएस के द्वारा। अगर मैं लिबर्टी मेडल की बात करूं, ये एनसीसी के द्वारा सम्मानित किया जाता है। एनसीसी क्या है? नेशनल कंट्रीब्यूशन सेंटर, जो कि Philadelphia United States of America में है। फिलापीडिया फाउंडेशन के द्वारा ही ये अवार्ड को फाउंड किया गया था और इसी अवार्ड को काफ़ी ज़्यादा पर्सनैलिटीज़, फेमस पर्सनैलिटीज़ जैसे Nelson Mandela, Kofi Annan, Malala Yousafzai को भी सम्मानित किया जा चुका है। ये अवार्ड बेसिकली उन लोगों को दिया जाता है जो अपना स्ट्रगल एज वेल एज जो अपना करेज दिखाते हैं in the favour of liberty of people.
व्लादिमीर जेलेंस्की की बात करें, हम जानते हैं ये comedian elected as a president of Ukraine है 2019 में, और ये अभी वॉर में पार्ट ले रहे हैं अगेंस्ट रशिया, अपनी कंट्री को छोड़ के ये नहीं गए, डट कर सामना कर रहे हैं। So that's a good thing, इसी की वजह से इनको इन अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है। तो करेक्ट ऑप्शन लिबर्टी मेडल का क्या होगा, किनको अवार्ड किया गया? प्रेसिडेंट व्लादिमीर जेलेंस्की को। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने अभी अप्रूव कर दिया अमालगेशन, दो अमालगेशन हो रहे हैं, ये याद रखिएगा। भारत गैस रिसोर्स लिमिटेड ने with its parent company Bharat Petroleum Corporation Limited के साथ अमालगेशन को अभी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन ने अप्रूवल दे दिया है। सिंपल क्वेश्चन फ्रेंड्स, बहुत ईजी है ये तो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है 23 अगस्त को हम ऑब्जर्व करते हैं international day for the remembrance of the slave trade and its abolition. Slave trade and its abolition को रिमेंबर करने के लिए कौन सा डे होता है? International day for the remembrance of the slave trade and abolition, जो कि 23 अगस्त को हम ऑब्जर्व करते हैं। नेक्स्ट, ये किसके डे चूज चूज किया गया था? यूनेस्को के द्वारा चूज किया गया था। मूविंग ऑन, नेक्स्ट आ जाते हैं, अभी पुडुचेरी के द्वारा अपना बजट प्रेजेंट किया गया by the chief minister N Rangaswamy. आप बजट बताइए कितना है? वो है दस हजार सिक्स नाइन्टी सिक्स करोड़ रुपीस का। ये आपका बजट अभी प्रेजेंट किया गया chief minister of Puducherry N Rangaswamy ji, ठीक है। 2022-2023 के लिए इसको लॉन्च किया गया इस बजट को 10,696 करोड़ रुपीस को। और आपको इसी के साथ साथ याद रखना है, अगर मैं पूछूं पुडुचेरी की कैपिटल क्या है, पौंडीचेरी। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे क्वेश्चन आज के। अब आ जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स पे एंड वन गो में आप सारा रिवाइज कर देते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हेडक्वार्टर एग्रीमेंट से एक, अ, साइन किया सीडीआरआई के साथ, ताकि सीडीआरआई को इंटरनेशनल स्टेटस मिल सके। देन इंडिया का पहला private SSA observatory to monitor space activity कहाँ पे आएगा? उत्तराखंड के गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में। कपिल मोरेश्वर पाटिल, इन्होंने sustainable development goal anthem and booklet को लॉन्च किया। गोदरेज एग्रोवेट ने एक एमओयू साइन किया असम, मणिपुर एंड त्रिपुरा के साथ, ताकि ऑयल पाम कल्टीवेशन को प्रमोट किया जा सके। Then Nutrihub and Akshaya Patra foundation, इन्होंने एक एमओयू साइन किया पोषण स्कीम के अंडर। आईआरईडीए, इन्होंने एक एमओयू साइन किया महाप्रीत के साथ to launch to provide loans for green energy projects. UP build कर रहा है इंडिया का पहला एजुकेशन टाउनशिप। इंडिया ने नॉमिनेट किया गरबा को to be inscribed in the UNESCO's intangible cultural heritage list. फिर यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने says country's bio economy to grow from 70 billion dollar to 150 billion dollar by 2025। Around 75 lakh cases across Rajasthan cleared by digital Lok Adalat. Piyush Goyal ने अनवेल किया gift catalogue of the one district one product scheme in digital version. Then 15वें international olympiad on the astronomy and astrophysics 2022 में इंडिया की पोजीशन रही थर्ड, जो इन्होंने शेयर की सिंगापुर के साथ, और इंडिया ने 3 गोल्ड मेडल और 2 सिल्वर मेडल जीते। फिर government of India in consultation with RBI framed the foreign exchange management overseas investment rules 2022 के। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने प्रोवाइड किया 96.3 मिलियन डॉलर का loan to improve water supply and sanitation in Himachal Pradesh. HDFC bank ने ओपन किया फर्स्ट ऑल वीमेन ब्रांच कहाँ पे? कोझिकोड केरला में, इंपॉर्टेंट। मुथूट फाइनेंस ने लॉन्च किया milligram reward programme for customers, 20 milligram के गोल्ड देने की यहाँ पे बात की गई। एनएचपीसी लिमिटेड ने एमओयू साइन किया भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ सोलर इक्विपमेंट की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करने के लिए। 2022 का लिबर्टी मेडल से प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को सम्मानित किया जाएगा। एमसीए ने बीजीआरएल अमालगेशन को अप्रूवल दे दिया with Bharat Petroleum. Then international day for the remembrance of slave trade and its abolition 23 August को। पुडुचेरी के चीफ मिनिस्टर ने प्रेजेंटेड दस करोड़, अ, दस हजार सिक्स नाइन्टी सिक्स करोड़ रुपीस का बजट फॉर 2022-23। तो फ्रेंड्स ये था हमारा सारा सेशन आज का। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पर। पहला question, under which act the minutes of the monetary policy committee meeting are released. Second, किस कंपनी ने डेवलप किया इंडिया का पहला indigenously developed RTPCR kit testing for monkey pox. फिर which institution released an article title privatisation of public sector banks and alternative perspective. चौथा क्वेश्चन, किस कंट्री ने होस्ट किया पिच ब्लैक कॉम्बैट एक्सरसाइज को। पांचवा, आर्टेमिस 3 ये क्रूड मून मिशन है, किस कंट्री, सॉरी किस कंट्री का और किस ईयर में इसको लॉन्च किया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे आपके 5 होमवर्क क्वेश्चंस जो मैं चाहता हूं सब बच्चे कमेंट करके नीचे बताएं। एंड फ्रेंड्स चीटिंग नहीं करनी है, ठीक है। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day. That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud अंडरस्कोर ऑफिशियल को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairscloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।